देख बिना ब्रेक।
Download Tak app.
नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका मित्र, आपका सखा, आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं, अभिवादन करता हूं। Vastu की बात कमल नंदलाल के साथ में सिर्फ Astro Tak पर। Astro Tak एक ऐसा चैनल जो आपके जीवन को सरल, सुगम और सफल बनाने का प्रयास निरंतर जारी रखे हुए है और ये प्रयास आगे भी जारी रहेगा। खास बात, मुद्दे की बात, Astro Tak को लाइक करें, सब्सक्राइब करें Facebook और यूट्यूब पर। अब आज का विषय, खास विषय वो ये कि अगर आपके घर की साउथ वेस्ट डायरेक्शन, नैऋत्य कोण, दक्षिण पश्चिम दिशा अगर गंदी है या उसमें गंदगी रहती है तो आप पे बढ़ सकते हैं फाइनेंशियल लॉसेस के चांसेस। घाटा हो सकता है आपको, नुकसान हो सकता है, बिजनेस में लॉस हो सकता है। आइए जाने कैसे। आपके घर की हर डायरेक्शन और हर कोना किसी न किसी ग्रह को रिप्रेजेंट करता है। इस दिशा में किसी न किसी ग्रह का असर जरूर होता है। उन ग्रहों के अनुसार अगर कोई Vastu दोष होता है तो घर में रहने वाले हर व्यक्ति को फाइनेंशियल लॉसेस होते हैं, मेंटल लॉसेस होते हैं, साथ बसात के अंदर हेल्थ लॉसेस होते हैं। Vastu दोष के कारण घर का कोई ना कोई सदस्य बीमार जरूर पड़ सकता है या बीमार पड़ता है, पैसा नहीं टिकता है, बीमारियों पर खर्चा बना रहता है और इसके कारण घर के लोगों के बीच में लड़ाई होती है, मतभेद होते हैं। इसलिए घर में Vastu से जुड़ी कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है और स्पेशली साउथ वेस्ट कोना में आप क्या करें और इस कोने का कितना महत्व है ये मैं आपको बताता हूं। अगर आपके घर में साउथ वेस्ट कोने में टॉयलेट बना हुआ है और उसमें खड्डा है और वहां पर गंदगी रहती है, ब्लॉकिंग चैम्बर है, तो इतना समझ लीजिएगा आपके घर में पैसा खड्डे में चला जाएगा। बात नंबर दो, अगर आपके घर के साउथ वेस्ट कोने में बहुत ज़्यादा नीले और काले पेंट का इस्तेमाल हुआ है तो भी ऐसी प्रॉब्लम होगी। अगर आपके घर में साउथ वेस्ट कोने के अंदर डस्टबिन स्टिंग कर रहा है, यानी कि अगर उसमें से बदबू आ रही है तो भी ऐसी प्रॉब्लम होगी। चौथी बात, अगर आपके साउथ वेस्ट कोने के अंदर बहुत ज़्यादा कटलरी है या बहुत ज़्यादा क्लटर है, यानी कि कबाड़ घर है, तो ये प्रॉब्लम होगी। उसका एक बात कारण, सबसे बड़ा कारण यह है कि उस गंदगी पर राहु का आधिपत्य होता है, राहु लॉर्डशिप रखता है और राहु अगर स्थिर होकर बैठ जाए आपके घर में तो ये प्रॉब्लम जरूर आती है। आइए इसके बारे में और भी जानते हैं और क्यों ऐसा होता है। घर में अगर बेडरूम में आपके अगर शीशा लगा है और बेडरूम अगर साउथ वेस्ट में है तो सोते समय आपको शीशे को किसी भी टॉवल से ढक देना चाहिए और उस तरफ सिर करके बिल्कुल नहीं सोना चाहिए। शीशा वैसे बुध और राहु दोनों को रिप्रेजेंट करता है और अग्नि तत्व को कम कर देता है, जिसकी वजह से हमारी सेहत पर भी असर पड़ता है और पति पत्नी के बीच में फिजिकल रिलेशनशिप भी कम हो जाते हैं। अगर आपके घर की ईस्ट डायरेक्शन में गंदगी, कूड़ा या पत्थरों का ढेर पड़ा है तो आपके घर की जो मुख्य महिला है, जो आपकी मदर है या आपकी जो दादी है, उसका पेट और उसकी कमर यानी कि निचला हिस्सा जो है वो रोगों से घिरा रहता है। सात ब सात के अंदर जो प्रेग्नेंट अगर लेडी है आपके घर में कोई, तो बहुत सारा चांसेस उनके अबॉर्शन के रहते हैं, गर्भहानि के रहते हैं। साउथ ईस्ट डायरेक्शन में अगर आपने पानी की जगह बना दी, मटके रख दिए, फिल्टर रख दिया पानी का, तो वहाँ पर रहने वाली जो लेडीज़ हैं उनको बीमारियाँ हो जाती हैं। आपके घर की लेडीज़, शादीशुदा लेडीज़, महिलाएँ अक्सर बीमार रहती हैं और महिलाओं को ऑपरेशन का सामना भी करना पड़ता है। अगर घर की साउथ वेस्ट डायरेक्शन में गंदगी है या वो स्थान गंदा है, और अगर खुला है वो हिस्सा, गंदा होने के बावजूद अगर वो खुला है, तो वहाँ के जो लोग हैं वो मेंटली बीमार हो जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर राहु का क्षेत्र और राहु के क्षेत्र को और प्रबल कर दिया आपने राहु से गंदगी वहाँ डालकर, उस पर भी आपने रोशनी दे दी तो सूर्य को लेके आके सामने खड़ा कर दिया, तो यहाँ पर ग्रहण दोष और छाया दोष का निर्माण हो जाता है। तो अगर गंदगी बहुत रहती है तो उसको कवर्ड करा लें। इसके अलावा इस जगहों पर अगर वहाँ पर धूप भी है और कचरा भी पड़ा है तो वहाँ पर बुरी ताकतें अपना डेरा बना लेती हैं और इसके अलावा आपके शरीर में ऐसी बीमारियाँ जन्म लेती हैं जो जांच करवाने पर भी आसानी से जिनका पता नहीं लगता, जिनको गुप्त रोग कहते हैं। इसके अलावा घर की नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन के अंदर अगर किचन हो गया, यानी कि वायु के डायरेक्शन में अग्नि आ गई, तो अन्य लोगों को, आपके जितने भी घर के मेंबर्स हैं उनको पथरी, ब्लड प्रेशर, गैस एसिडिटी की समस्या लगातार बनी रहती है। इसके अलावा अगर आपके घर की साउथ डायरेक्शन में दीवारों पर दरारें आ रही हैं तो घर की जितनी भी लेडीज़ हैं वो बीमार हो जाएंगी। इसके अलावा घर की वेस्ट डायरेक्शन की दीवारों पर अगर दरारें आ रही हैं तो घर के जो पुरुष हैं उनकी सेहत खराब होने की संभावना है। अगर आपके घर के सामने बड़े पेड़ हैं या कोई इलेक्ट्रिकल पोल है जो बिल्कुल आपके घर के मेन गेट के बिल्कुल सामने पड़ रहा है, तो आपको फाइनेंशियल लॉसेस का भी सामना करना पड़ सकता है और आपके घर के जितने मेल मेंबर्स हैं उनका स्वास्थ्य खराब रहता है।
और स्पेशली मेमोरी लॉसेस होना शुरू हो जाते हैं और पेट की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। अगर आपके मेन गेट के सामने अगर कोई गड्ढा है तो उससे जो जितने भी फैमिली मेम्बर्स हैं उनको मेंटल और साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स होती हैं। अब साथ में साथ में अगर घर के मेन गेट के सामने कीचड़ या गंदगी है तो परिवार के लोग किसी न किसी तरह की बीमारी से घिरे रहते हैं। और इतना ध्यान रखिए कि कभी भी कचरा जो है वो साउथ वेस्ट डायरेक्शन के अंदर खुले में ना रखें। डस्टबिन आपका पैक वाला हो, खुला ओपन ना हो, क्योंकि अगर डस्टबिन अगर स्टिंग करेगा तो आपका राहु प्रबल होगा और राहु का इन इन क्षेत्रों में आना बड़ा डिफिकल्ट है। तो आज आपको मैंने बताया कि अगर घर की साउथ वेस्ट डायरेक्शन में गंदगी है तो आपके लाइफ में फाइनेंशियल और हेल्थ लॉसेस ज़रूर होंगे। तो अगर घर के साउथ वेस्ट कोने में अगर कचरा पड़ा है तो उसको ढक कर रखें और कोशिश करें कि जो डस्टबिन है आपका उसको अच्छे तरह से धो करके साफ करके रोज़ रखें ताकि उसके अंदर से स्टिंक ना आए। तो फ्रेंड्स, हम नए टॉपिक के साथ में कल आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए अपने मित्र, अपने सखा, अपने फ्रेंड कमल नंदलाल को इजाज़त दीजिए। नमस्कार।
देख बिना ब्रेक।
Download Tak app.